दोस्तो इसको दुनिया भय में सुपाय फूट की नाम से जाना जाता है यहां तक कि नासा के गिपोर्ट में इसको फ्यूचर का सबसे बेस्ट सप्लिमेंट कहा गया है दोस्तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा वाइटमिन्स, मिनेल्स, प्योटिन, केल्सियम वह सभी चीज़ पाई जाती है जो इंसान के सरीर के लिए बहुत ही जरूरी होती है जैसा कि आजखल सभी लड़के बॉड़ी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए वो लोग प्योटिन ढोनते रहते हैं इसके अंदर पालक, मास, अंडा, दाल, सोया इन सभी के मुकाबले बहुत ज़्यादा प्योटिन इसके अंदर पाया जाता है ऐसा कहा जाता है कि कच्छुआ इसी को खाता है इसी लिए वो 400 से लेके 500 साल तक जिन्दा रहता है दोस्तो आयोवेद में आमला को सबसे बड़ा और सधी माना गया है पुड़े इंडिया का जितना भी आयोवेद डॉक्टर है वो लोग आमला को नमबर वन और सधी मानते हैं लेकिन पुरे दुनिया भय में, अलग-अलग कंटी में, अलग-अलग देशों में, इस फी लुनिया को वर्ल्ट का सबसे अच्छा दवा माना जाता है, इसके सेबन से हमारे बॉड़ी में अलकलाइन की मात्या जादा बनने लगती है, और दोस्तों आप सब जानते हैं, अग ऐसे की आमला, दूद, एपल, इन सभी के अंदर अलकलाइन की मात्या होती है, इंसान के सरीर में, अलकलाइन की मात्या जितना जादा बढ़ेगा, उतना ही उसके हेल्थ के लिए अच्छा होगा, इसके सेबन से आपको और भी बहुत सारी फाइदा मिलती है, जो कि मैंने स् प्रिमारियों में भी इसका इस्तमाल किया जाता है, सुगर, डाइविटीज, कैंसर, इसकीन प्रोबलम, ग्यूरिन प्रोबलम, सेक्स प्रोबलम, खून को सफा करने में इसका इस्तमाल किया जाता है, देखा जाए तो एक ऐसा दबा है, जो आपके सभी प्रोबलम को सॉल् में खाना पीने की कमी नहीं होगी वह जंग अच्छे से लड़ पाएंगे दोस्तों इसके सेवन की बहुत जादा फायदे है इसकी इनके लिए हैं के लिए आ के लिए लीवाई के लिए किड्नी के लिए इसके बारे में जितना भी लंबा वीडियो बनाये जाए कम परेगा इ इसलिए मैं आपको सौट में इतना बताना चाहता हूँ इसका सेवन करे और सभी बिमाडियों से छुट कारा पाए